हेलो हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज हम आप लोगों को करवा चौथ की विधि बताएंगे कि आप करवा चौथ की पूजा कैसे करिए। जिनकी शादी अभी नई नई हुई है और जिनका first karwa chauth है उन्हें नहीं पता होता है दोस्तों, तो हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर गोबर की पांच करवा माता बना लिए हैं। पेड़ को किसी कहीं कहीं पीड़ा बोलते हैं। तो दोस्तों हम उस पर सिंदूर लगाएंगे। दोस्तों आपको वही सिंदूर लगाना है जिस सिंदूर सिंदूरदान से आपकी शादी हुई है। उसके बाद दोस्तों जो आप करवा ली तैयार किए हैं उसको आप पाँच से पाँच बार ऐसे ऐसे घुमाएंगे, गोठेंगे जिसको कहते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे चाँद निकला है कि नहीं। तो ये देखिए हमारा चाँद निकल आया है। इसके बाद हम आपको बताएंगे क्या करना है। दोस्तों आपको खड़े हो जाना है और जो आपकी कास होती है और जो आप अपने गोद में मिठाई लिए हैं उसको एक एक करके फेंकना है। उसके बाद दोस्तों पानी देना है, मतलब अर्घ्य देना है। और उसके बाद आप चाँद की उतारेंगे आरती। और उसके बाद चाँद की आरती उतारने के बाद अपने हस्बैंड की आरती उतारेंगे। दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आप जब भी आरती उतारें तो हमेशा ओम बनाकर उतारिए। उसके बाद आप चंदन का टीका लगाएंगे। दोस्तों चंदन का टीका आपको अपने अंगूठे से लगाना है और हमेशा अप की तरफ लगाना है, डाउन की तरफ नहीं लगाना है। देखिए जैसे हम लगा रहे हैं। और दोस्तों उसके बाद आप जो चावल होता है, चावल का दो उनके मत्थे पे तिलक पे चढ़ा दीजिए और या फिर उनके ऊपर छिड़क दीजिए। इसको कहते हैं अक्षत। उसके बाद दोस्तों आप थाली को रख करके चैनलिंग में देखेंगे। सबसे पहले आप चाँद को देखेंगे, उसके बाद आप अपने हस्बैंड को देखेंगे। दोस्तों जिनके हस्बैंड नहीं हैं, दूर हैं, वो अपने फ़ोटो से भी देख सकते हैं। उसके बाद आप अपने हस्बैंड को देख करके पाँव छुएंगे और वो आपको आशीर्वाद देंगे, सदा सुहागन <laughs> हो जो भी देते हों। उसके बाद आप के हस्बैंड आपको पानी पिलाएंगे तो आपका व्रत ऐसे ही कंप्लीट होगा। और दोस्तों आपको एक चीज़ और याद रखना है, जैसे आप मिठाई खाते हैं तो हाफ़ मिठाई अगर आप अपने आपके हस्बैंड खा लेते हैं तो इससे आप दोनों का प्यार बढ़ता है। और दोस्तों I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और ये हमारा खाने का टाइम हो गया है तो हम व्रत तोड़ने के बाद पिज़्ज़ा खाए थे और आप लोग क्या खाएंगे ये बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।